Ranji Trophy के सेमीफाइनल्स 2 मार्च से खेले जाएंगे, जहां पर पहला मुकाबला होगा विदर्भा और एमपी के बीच। एमपी की टीम का प्रदर्शन पिछले कुछ सालों में बहुत शानदार रहा है और साथ में विदर्भा की टीम जो इस साल बहुत कमाल का खेल खेल करके आ रही है। तो दोनों टीमों के बीच मुकाबला जो है वो विदर्भा क्रिकेट एसोसिएशन के ग्राउंड नागपुर में खेला जाएगा। और पिछले पांच मुकाबलों की अगर बात करें जो इन दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं, जहां पर एमपी की टीम ने आखिर के दो मुकाबले जीते हैं, एक विदर्भा के नाम रहा है और दो मैचेस ड्रॉ रहे हैं। सो दोनों मैचेस का प्रीव्यू करेंगे हम डिटेल में, दोनों मैचेस के बारे में आपको बताएंगे कि कौन-कौन से प्लेयर हैं जो player to watch out for रहने वाले हैं दोनों मैचेस में। सो पहले हम विदर्भा वर्सेस एमपी के मैच की बात कर रहे हैं, जहां पर अगर विदर्भा की टीम की बात करें तो वहां पर कप्तान अक्षय वाडकर का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है। पिछले 10 मैचेस में इन्होंने पाँच सौ सत्तावन रन किए हैं, सैंतीस की एवरेज रही है। तो जिस नंबर पर खेलते हैं, जिस रोल में खेलते हैं और जिस तरह से लीडरशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके कंधों पर है, सो अंडर the radar रहे, उतना नोटिसेबल गई नहीं इनकी परफॉर्मेंस इस सीजन जितना बेहतर ये खेल के गए। Because इस टीम में करुण नायर ने बहुत शानदार खेल दिखाया है, दो सेंचुरी उनके बल्ले से निकली और ओवरऑल बल्क ऑफ स्कोरिंग उनकी तरफ से देखने को मिली है। साथ में ध्रुव सोरे जो पहले दिल्ली की टीम का हिस्सा हुआ करते थे, वो अभी इसी टीम से खेलते हैं, तो उनका प्रदर्शन जो है वो बैटिंग में काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। तो इन दो तीन सीनियर खिलाड़ियों के दम पर जो है वो विदर्भा की टीम बहुत अच्छा करने में कामयाब रही है। लेकिन गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में विदर्भा की टीम में बहुत ज़्यादा टैलेंट आपको नजर आएगा। दर्शन नालकंडे यहाँ पर दिखेंगे, उमेश यादव आपको यहाँ पर दिखेंगे, यश ठाकुर आपको यहाँ पर नजर आने वाले हैं। साथ में स्पिन डिपार्टमेंट की अगर बात करें तो वहाँ पर हर्ष दुबे आपको नजर आएंगे, आदित्य सरवटे नजर आएंगे। और आदित्य से मुझे याद आया कि आदित्य ठाकरे जो फास्ट बॉलिंग की बात अगर करें तो नाम शायद उतना बड़ा नहीं है, लेकिन अगर आप प्रदर्शन की बात करेंगे तो उनका प्रदर्शन बहुत शानदार रहा है। और जो बात मैं करुण नायर की कर रहा था, उन्होंने जो आखिरी आठ फर्स्ट क्लास के गेम खेले हैं उसमें पाँच सौ पंद्रह रन बनाए हैं, तो उनका प्रदर्शन भी बहुत शानदार इस रणजी ट्रॉफी के सीजन में देखने को मिला है। So all in all Vidarbha एक बड़ी अच्छी टीम दिख रही है, लेकिन ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ चुनिंदा खिलाड़ियों पर नजर आ रही है, जिसमें कप्तान अक्षय वाडकर हैं, करुण नायर हैं, ध्रुव सोरे हैं, इस तरह के खिलाड़ी हैं जिन पर बैटिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। गेंदबाजी डिपार्टमेंट जो है वो विदर्भा का ज़्यादा भरा हुआ नजर आ रहा है। कई सारे फास्ट बॉलर हैं, अच्छे लेफ्ट आर्म स्पिनर इस टीम के पास है, तो अच्छी टीम नजर आ रही है। दूसरी तरफ अगर आप एमपी की टीम की बात करें, और एमपी की टीम जब आप देखते हैं तो आपको सुपरस्टार नजर नहीं आएंगे, एक आधा प्लेयर आप छोड़ दें तो बाकी बड़े एवरेज प्लेयर हैं और उस तरह के खिलाड़ी हैं। लेकिन एज अ टीम इस टीम का प्रदर्शन जिस तरह से पिछले कुछ सालों में रहा है वो बहुत ही कमाल का है।
क्योंकि इस टीम में अगर आप देखें आदित्य श्रीवास्तव कप्तानी कर रहे हैं, कोई हाई प्रोफाइल प्लेयर है नहीं। अनुभव अग्रवाल कह दें कोई एक तरह से आप ऑलराउंडर भी कह सकते हैं, बट मेजॉरिटी जो है वो एज ए गेंदबाज जाने जाते हैं, उनका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है। आवेश खान अभी इंक्लूड हो गए हैं इस टीम में। यश दुबे की बात करें, बहुत रन इन्होंने बनाए हैं। हर्ष गावली ने प्रदर्शन बहुत अच्छा देखने को मिला है। वेंकटेश अय्यर जरूर हैं, साथ में सारांश जैन जिनको इंडिया ए खेलने का मौका भी मिला था। कुमार कार्तिकेय का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है। हिमांशु मंत्री, कुलवंत खजरोलिया, शुभम शर्मा, तो ये काफ़ी अच्छे खिलाड़ी हैं। सो अगर आप एमपी की टीम देखें तो यहाँ पर हर प्लेयर अपना रोल प्ले करता है और ओवरऑल जो टीम बनती है उसकी डेप्थ, चाहे बैटिंग हो या बॉलिंग हो, वो सारे खिलाड़ियों से मिल के बनती है। सो कलेक्टिव वे में मेरे को एमपी की टीम में हर प्लेयर अपने आप में बड़ा कंट्रीब्यूटर नजर आता है। दूसरी तरफ अगर आप विदर्भा की टीम की बात करेंगे तो उधर इंडिविजुअल्स पर डिपेंडेंसी ज़्यादा है, हालांकि विदर्भा की गेंदबाजी जो है वो काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, लेकिन एमपी की टीम में हर प्लेयर अपना रोल जानता है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जानता है और बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाला प्लेयर है। तो किसी एक या दो खिलाड़ी पर डिपेंड रहने वाली टीम एमपी नहीं है और शायद इसीलिए कुछ हद तक पलड़ा जो है वो एमपी का भारी रहेगा। हालांकि मैच जो है वो विदर्भा के होम ग्राउंड पर खेला जाएगा। और एमपी की टीम से टॉप परफॉर्मर्स की अगर बात करें इस सीजन में शुभम शर्मा का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है, रजत पाटीदार अभी टीम के साथ नहीं होंगे। उसके अलावा अगर बात करें हर्ष गावली की तरफ से सेंचुरी देखने को मिली थी, वेंकटेश अय्यर का प्रदर्शन बल्ले से बहुत शानदार देखने को मिला है। सारांश जैन हाल फिलहाल में शायद गेंदबाजी उतनी अच्छी नहीं रही है, लेकिन पिछले 9-10 मैचेस देखेंगे तो लगभग 36-37 विकेट उन्होंने पिछले 9-10 मैचेस में लिए हैं। उसके अलावा अगर गेंदबाजी की बात करें तो कुमार कार्तिकेय का कंट्रीब्यूशन भी एज अ स्पिनर इनके लिए बहुत बेहतरीन रहा है। और उसके अलावा अगर बैटिंग की बात करें तो यश दुबे एक मेन बैट्समैन के रूप में और हिमांशु मंत्री दूसरे बैट्समैन के रूप में इमर्ज हुए हैं। तो ये प्लेयर जो है वो player to watch out for रहेंगे, जिनकी रीसेंट परफॉर्मेंस जो है वो बहुत बेहतरीन रही है। सो दोनों टीमों के बीच एक अच्छा मुकाबला होने की पूरी उम्मीद जो है वो की जा सकती है। और क्या विदर्भा की टीम एमपी को हरा करके फाइनल में प्रवेश कर सकती है, ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ रहेगी। फिर बात करते हैं हम दूसरे मुकाबले की, Mumbai vs Tamilnadu का मुकाबला। और इस मैच की बात जब होती है तो पिछला मैच याद आता है, मुंबई ने जो क्वार्टर फाइनल खेला था और वहां पर Tanush Kotian ने जो बल्ले के साथ प्रदर्शन किया। और Tanush Kotian इस सीजन एक जबरदस्त रेड बॉल क्रिकेट के ऑलराउंडर के रूप में इमर्ज हुए हैं। आप उनके आखिरी 10 मैचेस में बल्ले से प्रदर्शन देखेंगे तो 561 रन बनाए उन्होंने बल्ले के साथ। गेंदबाजी में बात करेंगे, लगातार उन्होंने कंट्रीब्यूशन डाला है। क्योंकि इस टीम में Shams Mulani भी खेलते हैं और भी स्पिनर रहते हैं, तो एज अ स्पिनर उनको उतना मौका नहीं मिलता, लेकिन फिर भी वहाँ पर भी आपको 2 विकेट 3 विकेट हर पारी में निकाल करके देते रहते हैं। तो वो ऑफ स्पिनर जो इस वक्त इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में ढूंढा जा रहा है, उस रोल में Tanush Kotian अच्छी तरह से फिट होते हुए नजर आ रहे हैं, स्पेशली बल्ले से जिस तरह का प्रदर्शन उनकी तरफ से देखने को मिला है। उसके अलावा मुंबई की तरफ से Mohit Avasthi as a bowler पिछले आठ दस मैचेस में बहुत अच्छी तरह से उभर करके आए हैं। नौ मैचेज आखिर के जो उन्होंने खेले उसमें बयालीस विकेट मोहित मोहित अवस्थी के नाम है, तो वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरह की फास्ट बॉलिंग उनकी रही है। साथ में Shams Mulani की बात करें, आखिर के नौ मैचेस में अड़तीस विकेट जो है वो Shams Mulani के नाम के आगे भी रहे हैं। बाकी बैटिंग की अगर बात की जाए जो टॉप परफॉर्मर है उसमें Bhupen Lalwani की बात होगी, क्योंकि सीजन में उन्होंने बहुत रन बनाए। बाकी प्लेयर्स आते जाते रहे हैं, अच्छा किया है, लेकिन Bhupen Lalwani ने आठ मैचेस में 518 रन अपने आखिर के मैचेस में बनाए। उसके अलावा मुंबई की टीम में जो हाई प्रोफाइल प्लेयर है Ajinkya Rahane का बहुत अच्छा टाइम नहीं चल रहा, रन उनके बिल्कुल नहीं बने। साथ में आप देखेंगे कि Shreyas Iyer का इंक्लूजन हुआ है तो उन पर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। साथ में Prithvi Shaw का इंक्लूजन इस टीम में हो चुका है। सो ओवरऑल मुंबई भी काफ़ी अच्छी टीम जो है वो नज़र आ रही है और अच्छा मुकाबला मुंबई की टीम जरूर करेगी। लेकिन दूसरी तरफ तमिलनाडु की टीम की बात करें, इस टीम के यहाँ तक आने में जिस खिलाड़ी का रोल सबसे बेहतर रहा है वो है इनके कप्तान साई किशोर। गेंदबाजी तो बहुत कमाल की की है, आप अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि आखिर के आठ मैचेस जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट में साई किशोर ने खेले हैं उसमें बावन विकेट हैं उनके, और साथ में बल्ले से जो बीच बीच में प्रदर्शन आता रहा है वो बहुत कमाल का रहा है। कप्तानी बहुत अच्छी की है ओवरऑल उन्होंने, टीम जिस तरह से यहाँ तक आई है। साथ में एक और अजीत राम जो स्पिनर हैं उनका प्रदर्शन भी और अच्छा रहा है। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आठ मैचेस में बावन विकेट साई किशोर के हैं तो आठ मैचेस में उनसठ विकेट जो है वो अजीत राम ने लिए हैं। तो ओवरशैडो एक तरह से किया है, चूंकि साई किशोर उस टीम के प्रीमियर स्पिनर हैं, साथ में कप्तानी कर रहे हैं, बल्ले से कंट्रीब्यूशन करते हैं, तो उनको क्रेडिट ज़्यादा जाता है। लेकिन उतना ही क्रेडिट जो है वो अजीत राम को भी जाता है जिन्होंने आठ मैचेस में उनसठ विकेट हासिल किए। बाकी तमिलनाडु की अगर बैटिंग की बात की जाए तो नारायण जगदीशन ने प्रदर्शन बहुत शानदार रहा है। आखिरी दस मैचेस में 943 रन, लगभग 80 के एवरेज के उनके बल्ले से निकले। बाबा इंद्रजीत का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है, आखिरी दस मैचेस में आठ सौ सत्तावन रन और इकहत्तर की एवरेज। तो ये दो टॉप परफॉर्मर बल्ले से रहे हैं जिनकी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी रही है। हेड टू हेड मुकाबलों की बात अगर करें तो इधर मुंबई का पलड़ा भारी है। पांच में से दो मैचेस मुंबई ने जीते हैं और आखिरी तीन मुकाबले दोनों टीमों के बीच ड्रॉ रहे हैं। उसके अलावा कुछ और नोटिसेबल प्लेयर्स की बात करें अगर आप तमिलनाडु की टीम में, तो प्रदोष रंजन पॉल उभरते हुए खिलाड़ी जिनका सीजन शायद वैसा नहीं गया जैसा पिछले सीजन गया था, लेकिन इस सीजन भी उनका प्रदर्शन जो है वो ठीक ठाक रहा है। टी नटराजन का इंक्लूजन आपको यहाँ पर दिखेगा। विजय शंकर एक एक्सपीरियंस प्लेयर के रूप में, साथ में वॉशिंगटन सुंदर का भी इंक्लूजन हो गया, तो स्पिन डिपार्टमेंट इनका भी काफ़ी बेहतर नज़र आ रहा है और मैं उम्मीद करता हूं कि दोनों टीमों के बीच बहुत अच्छा मुकाबला ओवरऑल देखने को मिलेगा। फास्ट बॉलिंग की बात अगर करेंगे तो तमिलनाडु उस फ्रंट पर थोड़ा सा कमजोर जरूर है, बिकॉज मुंबई में थोड़ा बेहतर फास्ट बॉलिंग नजर आ रही है। इधर संदीप वॉरियर का सीजन बहुत अच्छा गया है, बहुत अच्छी गेंदबाजी की है, साथ में मोहम्मद मोहम्मद की गेंदबाजी बहुत अच्छी रही है।
बट स्टिल आप दोनों टीमों का कंपैरिजन करेंगे तो उधर थोड़ी सी कमजोरी जो है वो नजर आती है। और ये मैच खेला जाएगा बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में, जहां पर क्वार्टर फाइनल भी मुंबई की टीम ने बड़ौदा के खिलाफ खेला था। तो दोस्तों ये है ओवरऑल सेमीफाइनल्स Ranji Trophy के उनका प्रीव्यू। आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.